तीन दिन सिर्फ इस एक टुकडे को पानी में उबाल कर पीलो, सो साल तक सुगर रो, कोलोस्ट्रोल, पेट के रो, मोटापा और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी, नमस्कार दोस्तो, दोस्तो आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी पानी में उबाल कर पीना है, और यदि आप ऐसा करेंगे, उसको पानी में उबाल कर पियेंगे, तब आप इसके चमतकारी रिजल्ट देखेंगे, और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बनता हुआ, आप खुद महसूस करेंगे, और दोस्तो इसका असर आपको तीसरे इस नुस्खे का रिजल्ट, दोस्तो यदि आपको डाइबटीज की बीमारी है, तब भी दोस्तो ये नुस्खा आपके लिए एक वर्दान की त्रह काम करेगा, और आपके सुगर के लेवल को कंट्रोल करने का काम करेगा, दोस्तो बहुत कम नुस्खे ऐसे होते हैं, जो कौन सा नुस्खा यूज करें और कौन सा नुस्खा यूज नहीं करें, लेकिन दोस्तो ये नुस्खा आपके सुगर लेवल को तो कंट्रोल करने का काम करेगा ही करेगा, इसके साथ में इस डाइबटीज की बीमारी के जो कॉम्पलिकेशन होते हैं, दिल की बीमारियों से उन से भी आपको बचा कर रखेगा, और दोस्तो इस काड़े को बना कर पीने से आपका सुगर लेवल हमेशा बिलकुल कंट्रोल में बना रहेगा, दोस्तो क्या आपको कोलोस्टोल की समझ्चे है या आपका कोलोस्टोल बड़ा हुआ है, और आप अपने इस बड़ी हुए बैड कोलोस्टोल को कम करना चाहते हैं, तो दोस्तो तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की त्रह काम करेगा, और आपके इस बड़ी हुए बैड कोलोस्टोल को सही करने का काम करेगा, दोस्तो और यह बात तो आप जानते ही हैं, कि यदि आपका कोलोस्टोल न काम करेगा उसकी efficiency को बढ़ाने का काम करेगा इतना जबरदस्थ है ये नुस्खा दोस्तो क्या आपको पेट की रोग है आपको पेट में गैस कबज या acidity की समस्य है या आपका पाचंतंतर कमचोड है दोस्तो तब भी ये नुस्खा आपके लिए वर्दान की त्रह काम करेग और दोस्तो यदि आप इसे एक टुकडे को पाणी में उबाल कर पीते हैं तो इससे आपका पाचंतंतर मजबूत बन जाएगा और आपको ये पेट के रोग पेट में गैस कबज एसडिटी का सामना नहीं करना पड़ेगा आप इन सब से बचे रहेंगे और दोस्तो हमारे स दोस्तो क्या आपका मोटापा बड़ा हुआ है और आप अपनी इस पेट की चरवी को कम करना चाहते हैं क्योंकि ये मोटापा भी हमारे सरीर की बहुत सारी बीमारियों का कान बनता है तो दोस्तो आप बिलकुल सही वीडियो देख रहे हों क्योंकि ये नुस्खा आपके मो आपके स्रीर में खून की कमी है या आप अपने स्रीर की खून की कमी के साथ साथ आपके स्रीर के खून को साफ भी करना चाहते हैं दोस्तो तब धी ये नुस्खा आपके लिए वर्दान की त्रहे काम करेगा और आपके सरीर की खून की कमी केसाथ सथ खून को साप करने का काम भी करेगा जिससे आपको चहरे पर कील मोहासों की समस्या नहीं होगी और आपके चहरे पर भी गलु आ जाएगा आपके चेहरे की सुंदरता निखर जाएगी आप पचास साल की उमर में भी 25 साल के दिखाई देंगे इतना चमतकारी है नुस्खा और दोस्तो आज के इस नुस्खे की जो मुखे समगरी है वो है दोस्तो अरजुन की चाल दोस्तो हम जिस टुकड़े की बात कर रहे हैं वो है अरजुन की चाल का टुकड़ा दोस्तो आपने अरजुन की चाल के एक टुकड़े को पानी में उबाल कर भीना है और दोस्तो अरजुन की चाल के फाइदे आपने बहुत बार सुने होंगे लेकिन आपको यह नहीं पता होगा इसको लेने का सही तरीका। आज की सुटे में हम आपको बताएंगे। दोस्तो आपके स्रih कि आप किसी भी बीमारी का नाम ले सकते हैं और उस बीमारी के लिए इस अरजुन की झाल के काड़े का परियोग कर सकते हैं। दोस्तों आपको चमतकारी result दिखाई देंगे दोस्तों इस आरजुन की च्छाल की बहुत सारी एलोपेथी में दवाई आती हैं और देशी दवाईयां तो आती ही हैं होमोपेथी में भी इसकी बहुत सारी दवाईयां आपको मिलती हैं लेकिन आज जो हम आपको काड़ा बना कर दिखाएंगे वो इसका सबसे बैस तरीका है यूज करने का और आपने सरीर को निरोगी बनाने का दोस्तो आपने क्या करना है दो गिलास पानी लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है जैसे कि यह हमने रख दिया अब आपने इसमें एक टुकड़े को लेकर अच्छी तरह है पानी से धोकर उसमें इसको डाल देना है अब आपने इसमें डाल दी है एक छोटा चमच दालचीनी पाउडर क्योंकि दालचीनी पाउडर हमने इसलिए प्रयोग किया है इस काड़े की एहमियत को बढाने लिए जिससे कि ये काड़ा और तेजी से काम करी। और दोस्तों आपने इस पानी को तब तक उबाना है। जब तक कि आपने वो दो गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर एक गिलास ने रह जाए। और जब वह उबल उबल कर एक गिलास रह जाए। तब इसको आग से नीचे उतार दें और चान कर इसको गट-गट करके पी जाएं। ये काम आपने हर रोज सुबे खाली बेट करना है। अब दिन में दो टाइम भी ले सकते हैं पर एक टाइम लेंगे तब भी प्रोपर हैं। तो दोस्तों यदि आप इसका सेवन हर रोज सु तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगें तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीचिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीचिए। और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा जीक ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वीडियो की नोडिकेशन आत रहे धन्यवाद दोस्तों।